हेलो वेलकम अगेन पिछली वीडियो में मैंने वो कहा था कि मैं आपको इस वीडियो में कुछ थ्योरम्स बताऊंगा। वैसे उन थ्योरम्स का कोई मतलब नहीं है, आप क्वेश्चन बहुत ईजिली सॉल्व कर सकते हो। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि लास्ट क्लास में मैंने बताया था कि मान लीजिए एक इवेंट हो रही है जिसकी प्रोबेबिलिटी है पी ई, ओके। इसी इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि वो इवेंट ना हो, तब क्या होगा, मतलब कि इवेंट ना हो रहा हो, ये बार जो लगा हुआ है इसका मतलब है कि इवेंट ना हो रहा हो। इसकी प्रोबेबिलिटी होगी कि one minus probability of occurrence of event, मतलब इवेंट ई अकर कर रहा है तब उसकी प्रोबेबिलिटी पी ई है, अगर वो इवेंट अकर नहीं करेगा तब उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, P E bar. P E bar का मतलब इवेंट जो है अकर नहीं कर रहा है, वन माइनस पी मतलब वन माइनस पी, समझ रहे हो ना कि कैसे सॉल्व हो जाएगा। तो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था, उसको मैंने यूज़ भी कर लिया था, लेकिन आपको बताया नहीं, इसलिए इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ। अब हम बात करते हैं थ्योरम्स की। There are two types of theorem. The first one is addition theorem and second one is multiplication theorem. Addition theorem is also called as total probability theorem. Okay, the first one is addition theorem. Okay, addition theorem, इसको आप क्या कहते हो, टोटल probability theorem. मान लीजिए कि हमारे पास कुछ इवेंट्स हैं E one, E two, E three और इस तरह की एन इवेंट्स हैं, लेकिन इनकी खासियत ये है कि ये म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव का मतलब है कि अगर एक इवेंट हो गई तो दूसरी इवेंट नहीं होगी, मतलब कि दोनों साथ-साथ नहीं होंगी। या फिर आप कह सकते हो कि इवेंट ई इंटरसेक्शन इवेंट 2 की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो इसकी प्रोबेबिलिटी होगी ज़ीरो। ठीक है, अब क्या है, event E one, E two, E three, ये सभी के सभी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है। तो क्या हो कि इन सभी में से कोई एक घटना अकर हो जाए, मतलब कोई एक इवेंट अकर हो जाए तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, तो उसकी प्रोबेबिलिटी आप कह सकते हो कि किसी एक, किसी एक की, मतलब या तो ई वन हो जाए, या तो ई टू हो जाए, या तो ई थ्री हो जाए, या फिर कोई और हो जाए। ठीक है, अच्छा लास्ट में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि अगर किसी जगह पे या लगा हो तो उस जगह पे प्लस लगता है, उसमें मैंने ट्रिक भी बताई है, तो आप एक, एक बार करो कि उस वीडियो को भी देख लो ताकि आपको यहाँ पे समझने में ज़्यादा हो या मतलब ज़्यादा आसानी हो जाए। ठीक है, और लगाएंगे तो और कहीं पे आया हो तो उसी जगह क्रॉस कर देंगे। इस थ्योरम को मैं बताऊंगा कि कैसे लगाते हैं। इन सभी इवेंट्स में से कोई एक इवेंट हो मतलब ई वन हो या ई टू हो या ई थ्री हो, तो सिंपल सी बात है, जब यह आता है तो क्या लगाते हैं, प्लस लगाते हैं, सिंपल। ई वन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मतलब probability of E one plus probability of E two plus probability of E three, इसी तरह डैश डैश सभी का एडिशन कर देंगे, जितने भी इवेंट्स होंगे उन सभी को क्या कर देंगे, ऐड करके निकाल देंगे। इसे कहते हैं टोटल probability theorem. और इसकी कंडीशन क्या है, ये सभी होनी चाहिए म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, इसको भूलिएगा नहीं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हो, ठीक है। टोटल probability theorem बोलते हैं इसे। और ये टोटल probability theorem आगे आएगी जब आप बेस थ्योरम पढ़ोगे, बेस थ्योरम में भी आ जाती है टोटल probability theorem. Probability की दूसरी थ्योरम है मल्टीप्लिकेशन थ्योरम, और उसी को कंपाउंड probability theorem भी बोलते हैं, ठीक है। तो इस जो दूसरी थ्योरम है, पहली थ्योरम थी addition theorem, second one is multiplication theorem, और इसी को कंपाउंड probability theorem भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें क्या आएगा, इसमें जो इवेंट्स होने चाहिए वो होने चाहिए इंडिपेंडेंट। क्या होने चाहिए, इंडिपेंडेंट। जो एडिशन थ्योरम था उसमें क्या थी, उसमें इवेंट्स थे म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, लेकिन यहाँ पे इवेंट्स जो हैं वो होंगे इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट का मतलब है कि पहली घटना भी हो और दूसरी घटना भी हो। अच्छा, यहाँ पे क्या है, और लगेगा, और और का मतलब ही होता है गुणा, multiplication. Okay, now again you have some events, event 1, event 2, event 3, इसी तरह आपके पास कोई भी एन इवेंट्स हैं। तब क्या हो, इनमें से सभी के होने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी। ओके, जब हम एडिशन थ्योरम पढ़ रहे थे तो उसमें मैंने बताया था कि किसी एक इवेंट, सभी में से किसी एक इवेंट की अकरेंस की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, लेकिन मल्टीप्लिकेशन थ्योरम में अगर जितने भी इवेंट होंगे उन सभी के होने की क्या प्रोबेबिलिटी है। तो क्या है, सभी के होंगे मतलब ई वन भी हो और ई टू भी हो और ई फोर भी हो, इसी तरह जो भी होंगी सभी हों। तो यहाँ पे क्या लग गया, और। तो सभी के होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, पी ई, और लग गया तो मल्टीप्लिकेशन लगेगा, तो ये तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया P E one cross P E two, मतलब probability of event 1, probability of event 3 into probability of event 3, event 2, event 3, इसी तरह जितने भी प्रोबेबिलिटी होगी सभी का एडिशन हो, सभी का मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा। तो इसीलिए इसे बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन थ्योरम या कंपाउंड probability theorem, ठीक है। It's very very easy, और मुझे नहीं लग रहा है कि ये कहीं भी ज़रूरत पड़ेगी। जब भी आपको लगे कहीं भी किसी क्वेश्चन में दिख जाएगा और लगाना, मल्टीप्लिकेशन कर देना या लगेगा तो एडिशन theorem कर देंगे, प्लस लगा देंगे वहाँ पे। तो ये केवल ऐसे था अवेयरनेस के लिए, कम से कम आपको पता हो कि क्या होता है, इसलिए मैंने बता दिया। इसका कोई भी जरूरत नहीं, मुझे नहीं लग रहा आपको पड़ेगा। अब आप इस क्वेश्चन को देखो। इस क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि एक रनिंग कंपटीशन है, उसमें अंकित के जीतने की प्रोबेबिलिटी है वन बाई थ्री, नित्यानंद की जीतने की प्रोबेबिलिटी है वन बाई फोर। तो आपको ये पता करना है कि दोनों में से कोई एक जीत जाए या फिर दोनों में से कोई भी ना जीते, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये कौन सी इवेंट है, मतलब कि चार तरीके की इवेंट बताई थी ना मैंने, four events, mutually exclusive, equally likely, independent and dependent. तो उन सभी में से कौन सी घटना है, ये कौन सा इवेंट है। मतलब कि मान लो कि अगर आप किसी रेस में हो, अगर आप जीत गए तो दूसरा हार जाएगा, ऐसा है नहीं कि दोनों जीत जाओ, दोनों में से कोई एक ही जीतेगा। मतलब या तो अंकित जीतेगा या तो फिर नित्यानंद जीतेगा। तो इसका मतलब है ये है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, ठीक है। तो दोनों में से कोई एक जीत जाए, मतलब या तो या तो अंकित जीते या तो नित्यानंद जीते। अब इसमें लगा हुआ है या, या का मतलब होता है प्लस। तो पहला वाला जो क्वेश्चन है, पहला वाले जो डिटर्मिनेशन करना है आपको, जिस चीज़ को डिटरमाइन करना है, वो कह रहा है कि probability of winning one of the two, मतलब किसी एक की जीतने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो अंकित की जीतने की प्रोबेबिलिटी है one by one by three और नित्यानंद की जीतने की प्रोबेबिलिटी है वन बाई फोर। तो दोनों को ऐड कर देंगे, हो जाएगा twelve, four plus three is equal to seven by twelve, okay. दोनों में से किसी एक की जीतने की प्रोबेबिलिटी हो गई सेवन बाई ट्वेल्व। अब ये कह रहा है कि दूसरा क्वेश्चन जो है, मतलब दूसरा जो डिटर्मिनेशन करना है, जो दू, दूसरा है उसको डिटरमाइन करना है, नो वन विंस, कोई भी ना जीते, दोनों में से कोई भी ना जीते। अच्छा ये जो है इंडिपेंडेंट नहीं है, डिपेंडेंट है, तो क्या करें, दोनों जीत गए, अब दोनों में से कोई ना जीते, मतलब दो, मैंने अभी बोला था ना कि अगर अकरेंस ऑफ वन है और तो occurrence of one event is P, तो ना अकर करने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, one minus P, one minus P. इसी तरह दोनों में से कोई एक जीत गया तो सेवन बाई ट्वेल्व, कोई ना जीते, इसका मतलब हो गया दोनों में से कोई ना जीते तो हो गया one minus seven by twelve is equal to five by twelve. This is the answer. It's very simple. मुझे नहीं लग रहा आपको यहाँ पे theorem की जरूरत पड़ी होगी कहीं कि आपको theorem की जरूरत पड़ी, बस आपको ये ध्यान देना है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव है, क्वेश्चन में या, या लगा हुआ है कि नहीं, और लगा हुआ है कि नहीं। अगर आप ये सब देख ले रहे हो तो क्वेश्चन को आप सॉल्व कर ले जाओगे। कल मैंने एक ट्रिक बताई थी कि अगर आपको क्वेश्चन में पूछे कि एटलीस्ट वन की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मतलब कम से कम एक की होने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी, तो आप उस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे। उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये निकालना पड़ेगा कि ऐसा इवेंट जिस कोई भी ना हो, मतलब कोई भी इवेंट अकर ना हो, एटलीस्ट का उल्टा हो, उल्टा होता है नो वन।
मतलब कोई भी ना हो। तो किसी भी इवेंट की ना होने की प्रोबेबिलिटी निकाल लीजिए और उसको वन माइनस कर दीजिए तो आपको क्या हो जाएगा, एटलीस्ट वन। तो ये आया कहाँ से था? ये आया था, जैसे मैं अभी बताया था, मैंने आपको तुरंत बताया कि होता है मल्टीप्लिकेशन theorem. मल्टीप्लिकेशन theorem होता है, इसका सब theorem है ये। क्या है? सब theorem, मतलब कि मल्टीप्लिकेशन के लिए होना चाहिए इवेंट्स का इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट हो तो ये लग जाएगा। तो यहाँ पे क्या है कि एटलीस्ट आपके पास जो इवेंट है E one, E two, E three, N events हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, किसी कम से कम एक, क्या है, कम से कम एक, किसी एक के नहीं, कम से कम एक, किसी एक की इवेंट के होने की प्रोबेबिलिटी जो होगी वो आपने पढ़ा, वो आप जानते हो कि वो चला जाता है एडिशन theorem में। यहाँ पे है कि एटलीस्ट वन, कम से कम एक, एटलीस्ट वन का मतलब होता है कम से कम एक, एक की नहीं, कम से कम एक, मतलब एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, सभी के सभी हो जाए, ठीक है। तो ये क्या इवेंट्स होनी चाहिए, क्या होनी चाहिए, इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। इसके लिए क्या theorem है कि कम से कम एक हो जाए। इसके लिए क्या करना है, आपको निकालना है कोई भी ना हो, मतलब ये इवेंट भी ना हो, इसकी प्रोबेबिलिटी, ठीक है, ये इवेंट ना हो, मतलब इसको ऐसे लिखेंगे one minus probability of event one into one minus probability of event two into one minus probability of event three, इसी तरह सभी को मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, जितने भी इवेंट होंगी सभी का, ठीक है। तो इसका मतलब वही हुआ, अभी इसको बताया मैंने कि कैसे करना है, एटलीस्ट वन, तो उसमें क्या अलग है, ये जो है मल्टीप्लिकेशन theorem का ही सब theorem है, तो इसमें ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। फिर से कह रहा हूँ कि बार बार कह रहा हूँ कि इन थ्योरम्स की आपको कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस ये आपके नॉलेज के लिए है। मैं चाहता हूँ कि एक ही वीडियो में सभी की सभी जो थ्योरम्स है वो कवर हो जाएं, ताकि आपको ये बाद में ना कहीं ढूंढना पड़े कि एडिशन theorem क्या है, मल्टीप्लिकेशन theorem है, इसका सब theorem क्या है। और ये सभी theorem आगे काम आएंगी जब आप बेस theorem पढ़ोगे, बेस theorem, बर्नौली theorem, बहुत सारी आगे theorem पढ़ोगे तो उसमें आएगा ये, ठीक है। अभी जो आपको मैंने theorem बताई है, sub theorem of multiplication theorem, यहाँ पे वो काम आने वाली है। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि यहाँ पे एक डाइस है जिसको तीन बार थ्रो करना है और कम से कम एक बार चार आए। कम से कम का मतलब है कि एक बार भी आ सकता है, दो बार भी आ सकता है और तीन के तीनों बार आ सकती है। मतलब कि इसमें बहुत सारे चांसेस हैं और इतना ज़्यादा मल्टीप्लिकेशन एडिशन हो जाएगा कि आप परेशान हो जाओगे। तो क्या करना है, यहाँ पे क्वेश्चन दिया है एटलीस्ट वन, कम से कम एक, कम से कम एक बार चार आना चाहिए। कितनी बार आना चाहिए? एक बार। तो एक बार आने का मतलब कि मैंने उल्टा बोला, इसका मतलब होता है नो वन।
एक बार आ, आ जाए चार, इसके हम ये नहीं निकालेंगे कि एक बार चार आ जाए, सबसे पहले हम निकालेंगे कि एक भी बार चार ना आए, एक भी बार चार ना आए। क्योंकि क्या है कि पहली बार जब आप डाइस थ्रो करते हो तो उस पर चार आ गया, अब जब अगली बार आप थ्रो करोगे तो ये टोटली इंडिपेंडेंट है। इसका मतलब ये नहीं कि एक बार चार आ गया तो दोबारा चार नहीं आ सकता, दोबारा चार आ सकता है। तो ये क्या है, इंडिपेंडेंट। ओके, ये क्या है, इंडिपेंडेंट। तो कितनी, एक बार जब आप फेंकते हो तो टोटल छः इवेंट्स होते हैं, मतलब वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, चार आ सकता है, या फिर one two three four five six में से कोई भी आ सकता है। तो आप क्या करो कि चार के ना आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, फाइव बाई सिक्स। क्यों? क्योंकि चार नहीं आएगा तो वन आ सकता है, टू आ सकता है, थ्री आ सकता है, फोर आ सकता है, फाइव आ सकता है, सिक्स आ सकता है। ठीक है, तो इसमें से क्या है, टोटल इवेंट्स हो गए हमारे पास फाइव जो आ सकते हैं, कितने में से, छः में से। तो एक बार चार ना आने की प्रोबेबिलिटी है five by six one throw में, सेकेंड थ्रो में भी सेम होगी फाइव बाई सिक्स जिसमें चार ना आया, और थर्ड थ्रो में भी सेम कंडीशन है कि चार ना आए, इसकी प्रोबेबिलिटी है फाइव बाई सिक्स। टोटल कितना हो गया जिसमें एक भी बार चार ना आए, तो टोटल प्रोबेबिलिटी जिसमें चार ना आए ये हो जाएगा फाइव बाई सिक्स, पहले में भी ना आए और दूसरे में भी ना आए और तीसरे में भी ना आए, तो ये हो गई कि चार ना आने की प्रोबेबिलिटी। लेकिन पूछ क्या रहा है कि एक बार चार आने की प्रोबेबिलिटी होगी, इसका मतलब होगा पी फोर आने की प्रोबेबिलिटी कम से कम एक बार, वन माइनस एक भी बार चार ना आए। ठीक है, तो one minus one minus five cross five cross five one six cross six cross six. आप इसको सॉल्व कर लो, क्योंकि मैं यहाँ पे केवल आपको कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, इसको मैं निकालूँ, ठीक है, जो भी होगा। वन माइनस कितना हो गया, two fifty six, sorry one twenty five upon two hundred sixteen. अब इसको सॉल्व कर लो, आंसर आ जाएगा। This question is one of the best questions. तो आप क्या कह रहे हो यहाँ पे क्वेश्चन, सबसे पहले क्वेश्चन समझ लो। पिछले वीडियो में जब मैंने बताया तो वहाँ पे मैंने केवल एक बैग लिया था, यहाँ पर क्या है, दो बैग हैं। कॉन्सेप्ट ध्यान से समझिए, क्वेश्चन को बहुत गौर से सुनिए क्या कह रहा है। कितने बैग हैं, दो बैग हैं। दोनों, पहले बैग में क्या है, टेन वाइट्स बॉल हैं और फिफ्टीन रेड बॉल हैं। सेकेंड बैग में सिक्सटीन वाइट बॉल हैं और नाइन रेड बॉल हैं। दोनों में से एक एक गेंद निकालनी है, ऐसा नहीं कि किसी में से, किसी एक में से नहीं बोल रहा है, दोनों में से क्या करनी है, एक एक बॉल निकालनी है। तब आपको डिटरमाइन करना है कि दोनों क्या है, वाइट हों सेकंड में सेकंड सेकंड पूछ रहा है कि दोनों बॉल जो निकालो आप मतलब पहले बैग से निकालो और दूसरे बैग से निकालो, दोनों ब्लैक हों। तीसरा पूछ रहा है कि आप दोनों में से बॉल निकाल रहे हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि दोनों सेम कलर की होगी। ठीक तो हम इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। पहला कह रहा है कि दोनों क्या हो वाइट बॉल हो। दोनों वाइट एक ही बॉल ड्रॉ करनी है। तो पहले बैग से वाइट ड्रॉ करने की क्या प्रोबेबिलिटी होगी? यहाँ पे क्या है? टेन तो आप क्या कर, क्योंकि यहाँ पे आप लगा सकते हो डायरेक्ट टेन सी वन ठीक है combination लगा के सॉल्व कर सकते हो। Combination के लिए permutation combination के लिए मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप उसको देख लो जाके तो ज़्यादा आसानी रहेगी इसको कैसे सॉल्व करेंगे। लेकिन मैं इस यहाँ पे combination का रूल नहीं लगाऊँगा। यहाँ पे क्या है, आपको केवल वाइट की बॉल की प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि पहले बॉल से, पहले बैग से जब हम वाइट बॉल निकालेंगे उसकी क्या प्रोबेबिलिटी होगी। तो टोटल टेन वाइट्स बॉल हैं, पहले बैग में टोटल फिफ्टीन है, फिफ्टीन में टेन वाइट बॉल हैं तो एक बॉल निकालोगी उसकी वाइट होने की प्रोबेबिलिटी है ten by twenty five. Ten में से कोई भी एक निकल सकता है, ठीक है, इसमें से निकले क्योंकि दोनों बॉल बोल रहा है दोनों बॉल, मतलब पहली बॉल से हो और और एंड और और का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। पहली बॉल से निकालो तो वाइट बॉल हो और दूसरी दूसरे बैग से निकालो तब भी क्या हो, वाइट बॉल हो। दूसरे में क्या है, दूस, दो, दूसरे में भी पच्चीस बॉल है total, twenty five balls है there, twenty five balls are there. तो ये क्या है, ट्वेंटी फाइव कितने में से, मतलब सिक्सटीन में से एक बॉल निकालनी है ना, तो टोटल सिक्सटीन चांसेस हैं, मतलब कि सिक्सटीन बॉल्स के चांसेस है कि वो वाइट हो जाए। टोटल कितना हो गया, one sixty upon six twenty five. आप इसको काट सकते हो, मतलब छोटा कर सकते हो। मेरा काम केवल यहाँ पे कॉन्सेप्ट बताना है, मल्टीप्लिकेशन आप कर दो क्योंकि थोड़ा टाइम लगेगा इसमें और मैं वीडियो को बहुत बड़ी नहीं करना चाहता हूँ। ठीक है, इसको सॉल्व कर लो, आपका आ जाएगा कि both the balls are white. Second question क्या कह रहा है, both the balls are black, मतलब पहली भी ब्लैक निकले, पहले वाले बैग से भी ब्लैक बॉल निकले और सेकंड बैग से भी क्या निकले, ब्लैक बॉल निकले। सॉरी, यहाँ पे क्या है, थोड़ी मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे मैंने रेड लिख दिया है और यहाँ पे क्या लिख दिया है, ब्लैक बॉल। तो दूसरी बॉल क्या हो जाए, रेड बॉल, दूसरी क्या हो, रेड बॉल। मतलब पहले हमने क्या नहीं फिफ्टी वाइट बॉल होने की चांसेस निकाल लिए, दूसरा रेड बॉल होने की चांसेस भी हम क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। कैसे है, पहले में कितनी बॉल थी, ट्वेंटी फाइव, कितने में से? फिफ्टीन। अब ये देखो, ये दूसरा क्वेश्चन है, पहला वाला क्वेश्चन अलग था, मतलब व्हाइट बॉल निकालने के बाद हमने ऐसा नहीं किया है कि हमने उसे बाहर, हमने उसे वापस रख दिया उसमें, मतलब एक तरीके से आप कह सकते हो ये फ्रेश क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, ट्वेंटी फाइव बॉल्स थी, उसमें से रेड निकालने की क्या चांसेस हैं, फिफ्टीन, क्योंकि fifteen, fifteen red balls are there. और पहले बैग से तो आपने निकाल दिया ना, पहले बैग से आपने रेड बॉल निकाल ली, और, और का मतलब मल्टीप्लिकेशन, सेकंड बैग से रेड बॉल निकालने के क्या चांसेस है, नाइन अपॉन ट्वेंटी फाइव, कितने में से ट्वेंटी फाइव, कितना हो गया, अपॉन सिक्स ट्वेंटी फाइव। ये आप, ये वाइट बॉल की, ये रेड बॉल की, एंड थर्ड क्या है, दोनों सेम कलर की हों, दोनों क्या हों, सेम कलर की हों, या तो, या तो वाइट हो, या तो वाइट हो, या तो रेड हो, या तो रेड हो। अच्छा, ऐसा है दोनों में दोनों इंडिपेंडेंट हैं, दोनों क्या हैं, इंडिपेंडेंट हैं, इंडिपेंडेंट है और म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी है। अगर दोनों वाइट हो गई तो दोनों रेड नहीं होंगी, ठीक है। और एक बार वाइट हमने वाइट की चांसेस निकाल ली है, बॉल को वापस रख दी है, तब रेड बॉल निकाली है। ऐसा नहीं है कि वाइट बॉल हमने निकाल ली है, उसमें ट्वेंटी ट्वेंटी फोर बॉल्स बची हैं, फिर हम रेड तब एक बॉल और निकालेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब कि वाइट बॉल निकाले, बॉल को वापस रखे, दोबारा ट्राई किए कि रेड बॉल की क्या चांसेस हैं, तो दोनों बॉल या तो ब्लैक हो, सॉरी दोनों बॉल या तो वाइट हो या तो रेड हो, उसकी क्या चांसेस हैं। तो यहाँ पे हमने वाइट बॉल की निकाल दी थी प्रोबेबिलिटी, यहाँ पे रेड बॉल की निकाल दी थी, दोनों को ऐड कर देंगे, या तो वाइट या तो रेड, या का मतलब होता है प्लस, दोनों को ऐड कर देंगे। 160 अपॉन 625 प्लस 135 अपॉन 625, ये हो गई प्रोबेबिलिटी, या तो रेड हो जाए या तो फिर वाइट हो जाए, ठीक है। This question is one of the best question, मैं पहले ही बता चुका हूँ ये, तो आप इसको अच्छे से समझ लो। आपके अगर आपको लगेगी कि यहाँ पे कोई क्वेरी है, मैंने कुछ गलत बोल दिया है, अच्छा ये होता है कभी-कभी कि मैंने यहाँ पे कुछ और लिख दिया हो, यहाँ पे कुछ और बोल दिया हो, क्योंकि जब मैं क्वेश्चन लिखता हूँ तो समझ नहीं आता ना कि यहाँ पे क्या चल रहा है, उतना फ्रिक्वेंस, फ्रिक्वेंटली लिख देता हूँ मैं, मतलब फ्रिक्वेंटली लिख देता हूँ तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। अगर आपको लगता है कि मैंने कुछ गलत बोल दिया तो आप उसको कमेंट में लिख दिया करो कि आप इस जगह पे आपने क्या कर दिया, थोड़ा गलत बोल दिया है, या फिर इस जगह भी करेक्शन की ज़रूरत है। तो अगर आप मुझे ऐसा सजेशन दोगे तो मुझे ठीक लगेगा कि हाँ चलो कम से कम आप देख रहे हो, सम, आपको समझ में आ रहा है। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में तब भी आप कहो कि ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है, आप इसको फिर से बता दीजिए, मैं बता दूंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप इस क्वेश्चन को देखो, क्वेश्चन में कह रहा है कि आपके पास टोटल हंड्रेड बल्ब्स हैं, जिसमें से क्या है दस बल्ब खराब हैं, ठीक है। हंड्रेड बल्ब हैं जिसमें से दस बल्ब खराब हैं, उसमें से आपको आठ बल्ब रैंडमली सेलेक्ट करना है। रैंडमली का मतलब है कि आपने आठ बल्ब, आठ बल्ब सेलेक्ट कर दिए, उसको वापस नहीं रखना है, बस आपने क्या किया टोटली एक साथ उनको सभी को क्या कर लिए, सेलेक्ट कर लिए। ऐसा नहीं कि वन बाई वन नहीं सेलेक्ट कर रहे हैं, एट के एट एक साथ सेलेक्ट कर रहे हैं। तो क्या प्रोबेबिलिटी होगी उसमें से तीन डैमेज हो और पांच सही हो, ठीक है। और दूसरा ये पूछ रहा है कि कम से कम एक डैमेज हो, ठीक, आपको समझ में आ गया। सौ बल्ब हैं उसमें से दस खराब हैं तो सही कितने हैं, सही हो गए नब्बे, हंड्रेड में से टेन डैमेज हैं तो नाइन्टी क्या हो गए, नॉन डैमेज हो गए, मतलब वो सही हैं।
उसमें से आप टोटली एट सेलेक्ट करते हो, जिसमें से तीन डैमेज निकला है, तीन डैमेज निकला है, तो दस डैमेज है ना टोटल, तो दस में से तीन ही तो निकल सकते हैं। ऐसा तो है नहीं कि नब्बे में से तीन निकल निकालना है, हमको ये दिखाना है कि तीन डैमेज है। तीन डैमेज का मतलब है कि दस में से तीन चुनना है आपको। यहाँ पे दस में से तीन, तो आप क्या बनाओगे, combination बनाओगे कि दस में से कोई तीन निकल आए, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है एंड, क्या लिखा हुआ है, एंड, तो क्रॉस लगा देंगे। Five non damaged, non damaged कितने हैं, नाइन्टी, नाइन्टी में से आपको क्या करना है, फाइव चूज करने हैं। इसका मतलब है कि नाइन्टी सी फाइव, यहाँ पे भी combination बनाना है। टोटल में से कितने निकालने थे, हंड्रेड बल्ब में से कितने निकालने थे, एट बल्ब, तो यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड में से एट बल्ब। तो ये आ गया आपकी प्रोबेबिलिटी कि तीन डैमेज हो और पाँच, फाइव नॉन डैमेज हो, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, सेकेंड में यहाँ पे कह रहा है at least one is damage. मैं पहले ही बता चुका हूँ एटलीस्ट का मतलब होता है नो वन, कोई भी डैमेज ना हो, वन में से घटा दीजिएगा तो वो निकल जाएगा कि कम से कम एक डैमेज है। तो कोई भी डैमेज ना हो, इसकी क्या प्रोबेबिलिटी है, इसकी प्रोबेबिलिटी है कि नब नाइन्टी में से आप क्या निकालो, एट बल्ब निकाल लो, नाइन्टी सी एट अपॉन कितने में से, हंड्रेड सी एट, क्योंकि एट बल्ब चूज करने हैं ना। ये हो गई कि कोई भी बल्ब जो है खराब ना हो, तो खराब होने की प्रोबेबिलिटी कम से कम एक खराब होने की प्रोबेबिलिटी हो जाएगी one minus ninety C eight upon hundred C eight. This is the probability to get one damaged, at least one damage, and this is probability that there will be three damage and five non damage. Okay, this is the last question. So if, if you have any query you can comment in the comment box. अगर आपको कुछ समझ नहीं आ रहा तब भी आप लिख दो कि आपको ये समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। आप दोनों वीडियो देखो, इसके पहले वाले भी वहाँ पे मैंने थोड़ा जो चीज़ नहीं पूरी कंप्लीट की थी, जिस जिस चीज़ को वहाँ पे नहीं बताया था उसको मैंने यहाँ बता दिया है। मतलब एक तरीके से कह सकते हो दोनों वीडियो एक दूसरे की कंप्लीमेंट्री है। वहाँ पे भी मैंने बताया था कि और लगाओगे जिस जगह पे और आता है उस जगह पे क्रॉस लग जाता है, या आएगा तो प्लस लग जाएगा। इसके लिए ट्रिक भी बताई है वहाँ पे मैंने। ट्रिक मतलब मैं आपको ट्रिक भी देता हूँ, सिंपल है, it's very easy, probability बहुत ज़्यादा आसान है, मतलब कि लेकिन आपको यहाँ पे क्या थोड़ी क्रिटिकल थिंकिंग करनी पड़ेगी। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बेस थ्योरम क्या है, टोटल probability theorem क्या है, कंडीशनल प्रॉपर्टी आप किस जगह पे लगाते हो, कैसे सॉल्व करते हो। It's very easy. Conditional क्या है कि आपके पास जो है एक इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है जबकि एक गिवन होगी कि वो हो चुकी है। तो यहाँ पे क्या है कि बी इंटरसेक्शन ए निकालना है, क्योंकि ए हो चुकी है तो ए से डिवाइड कर। इसका क्या मतलब है, इस, इस थ्योरम को तभी आप जब लगा सकते हो जब आपको probability ऐसे दी हो कि पी ए क्या है, पी बी क्या है, पी यून ए यूनियन बी क्या हो, तब बताना है, तब ये निकालोगे, इससे इस टोटल से ए बी इंटरसेक्शन ए निकालोगे, तब आपके लिए फॉर्मूला है। लेकिन अगर आपके पास जो क्वेश्चन है वो स्टेटमेंट वाइज दिया हुआ है तो आप बहुत आराम से निकाल सकते हो कि पहले आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि ए किस तरह हो जाएगी, ए के होने की क्या प्रोबेबिलिटी है, फिर ए को आप सैंपल स्पेस मान लोगे और उस इवेंट को देखोगे जो बी में भी है और ए में हो और डिवाइड कर दोगे तो आपके पास प्रोबेबिलिटी आ जाएगी कि इवेंट बी की क्या प्रोबेबिलिटी है जब इवेंट ए की प्रोबेबिलिटी आ जाए। सुनने में बहुत ज़्यादा टफ लग रहा है, लेकिन जब आप सॉल्व करोगे इस क्वेश्चन को तो बहुत आसान लगेगा। It's very easy. Okay, then thank you, meet you in the next video.